हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। आज हम करने वाले हैं अभ्यास प्रश्न बैंक हिंदी का। इससे पहले मैंने मैथ का और विज्ञान का आपको बढ़िया बारीक तरीके से समझाया है, मैथ के क्वेश्चन भी सॉल्व कराए हैं। NAS का जो आपके बारह नंबर को पेपर है उसमें उसमें आपको यहीं से आएगा। आप जितने अच्छे से इन सवालों को रट के सीख के जाएंगे, आप उतने अच्छे आपका पेपर जो है आप देंगे। ठीक है बच्चों, शुरू करते हैं। चलिए शुरू करें। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर आप अभ्यास टेस्ट पेपर और मॉक टेस्ट को भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए बच्चों, सबसे पहले है, देखो आपको दिया गया है इसमें एक पैराग्राफ, वीडियो को पॉज करके इस पैराग्राफ को पढ़ लें और इसी पैराग्राफ के अनुसार हमको जो है आंसर देना है। पहला प्रश्न है, मीठी और कड़वी वाणी के लिए कौन सा पक्षी प्रसिद्ध है? तो मीठी और कड़वी वाणी के लिए बच्चों आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोयल और कौवा। दूसरा है, खीरा को उसके कड़वेपन को दूर करने के लिए सजा के रूप में क्या लगाया गया? तो खीरा को उसके कड़वेपन को दूर करने के लिए सही आंसर है नमक। ठीक है, अगला है, मीठा बोलने से क्या मिलता है? तो मीठा बोलने से कार्य सिद्धि और आदर मिलता है। ऑप्शन नंबर जो डी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा आपका, यानी पहला और तीसरा जो है मिलता है। अगला है, तुलसी और रहीम कवियों ने मीठी और कटु वाणी के लिए अपनी बात को किससे जोड़ा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौथरे का ऑप्शन नंबर, यानी कि तुलसी सुख है ना और रहीम सजा। ठीक है, अगला है, इस गद्यांश का उचित शीर्षक क्या होना चाहिए? तो इस गद्यांश का उचित शीर्षक हो जाएगा मधुवाणी का महत्व। ठीक है, तो पांच क्वेश्चन जो उस पेस्ट थे उस पैराग्राफ पे वो कंप्लीट हो गए। अब आपको एक पद्य दिया गया है, इस पद्य पे आपको पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, उनको भी अपन को सॉल्व करना है। देखो, माटी तुझे प्रणाम, मेरे पुण्य देश की माटी तू कितनी अभिराम, तुझे लगा माथे से सारे कष्ट हो गए दूर, क्षण भर में ही भूल गया मैं शत्रु यंत्रणा क्रूर, सुख स्फूर्ति के इस काया में हुआ पुनः संचार, लगता जैसी आज युगों के बाद मिला विश्राम, माटी तुझे प्रणाम, माटी तुझे प्रणाम। पहला क्वेश्चन है छठवां, माटी तुझे प्रणाम कविता किस भाव से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा आपका मातृभूमि से प्रेम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, माटी के माथे से लगाकर कवि क्या भूल गया है? तो माटी को माथी से लगाकर कवि शत्रु के लिए कष्ट, शत्रु के दिए कष्ट जो है वो भूल गया है। आठवां क्वेश्चन है, अभिराम का अर्थ क्या है? तो अभिराम का जो अर्थ हो जाएगा आपका मोहक। ठीक है, नीचे दिए गए, नौवां क्वेश्चन क्या है, नीचे दिए गए शब्द में योजक चिन्ह किन शब्दों के बीच में प्रयोग हुआ है? इसका सही आंसर हो जाए आते आते। ठीक है, बी। कविता में माटी का संबंध किससे है? तो कविता में माटी का संबंध स्वदेश से, अपने देश से। ठीक है, देश से। अगला है आपका एक, आपको एक लिस्ट दी गई है, उसमें कबड्डी और हॉकी खेल का नाम, विशेषताएं क्या हैं कबड्डी की उधर हॉकी की, वो भी आप अच्छे से पढ़ लें। खेल सामग्रियां और अन्य आवश्यकताएं क्या होती हैं खेलने के लिए कबड्डी और हॉकी, उनको भी आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। खो खो और क्रिकेट के बारे में भी यही सब दिया गया है, इसके अनुसार हमको जो है आंसर देना है। चलिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है इलेवेंथ हमारे से, तालिका में दिए गए कौन से दो खेल विशुद्ध भारतीय हैं? तो कबड्डी और खो खो बिल्कुल प्योर भारतीय खेल हैं जी।
उपयुक्त खेलों में से सबसे छोटे मैदान में खेले जाने वाला खेल है तो वो है आपका कबड्डी। कबड्डी जो है सबसे छोटे मैदान में खेला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा खेल केवल शालेय स्तर पर अधिक खेला जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा कि जो खो खो है वो शाला स्तर पर अधिक खेला जाता है। अगला है, कौन सा खेल सामग्री दिए गए खेलों में से एक से अधिक खेलों में उपयोग होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फोर्टीन का गेंद। गेंद जो है क्रिकेट, टेनिस या अन्य खेलों में भी उपयोग होती है। पंद्रहवा क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में कबड्डी की लोकप्रियता का कारण क्या है? तो उसकी लोकप्रियता का कारण यह है कि यह बिना सामग्री के खेले जाने वाला खेल है। ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं हम अगले सोलहवां क्वेश्चन है। देखिए, दांतों की सुरक्षा के लिए एक पोस्टर दिया गया है, इसके अनुसार आपको बताया गया दांतों का महत्व, उनको बचाने का तरीका। सोलहवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उपयुक्त सामग्री के आधार पर कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त है? तो बच्चों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कि बिना दांत के प्रभावशाली व्यक्ति संभव नहीं है, यही जो है बिल्कुल सही आंसर है। उपयुक्त जानकारी का उद्देश्य क्या है? तो उपयुक्त जानकारी का उद्देश्य यह है कि दांतों को स्वच्छ रखने के तरीकों को समझना कि किस प्रकार से हम दांतों को जो है स्वच्छ रख सकते हैं। यानी पहला और दूसरा मतलब धूम्रपान से होने वाला नुकसान, यानी ऑप्शन नंबर जो ई है वो बिल्कुल सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ई पहला और दूसरा। सुंदर मुस्कान के कारण अवसरों के दरवाजे क्यों खुल जाते हैं? तो सुंदर मुस्कान के कारण अवसरों के दरवाजे इसलिए खुल जाते हैं, व्यक्ति प्रभावित हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पोस्टर के आधार पर सही कथन चिन्हित करें। तो बच्चों पोस्टर के आधार पर सही कथन है कि दांतों की सुरक्षा करना अति आवश्यक है, ऑप्शन नंबर डी। धूम्रपान छोड़ने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो धूम्रपान छोड़ने का मुख्य उद्देश्य होता है धूम्रपान के गंभीर परिणामों के प्रति जागरूकता पैदा करना। ओके, अगला क्वेश्चन है, सूचना दी गई है, कार्यक्रम की सूचना है, इस आधार पर सूचना को आप अच्छे से पढ़ लें और इसी के आधार पर हमको इसके आंसर देना है। यह सूचना किसके बारे में है? तो बच्चों यह सूचना जो है आपकी यात्रा के विषय के बारे में है, यात्रा के विषय के में। अगला है, खिड़की से शरीर का कोई अंग बाहर क्यों नहीं निकालना चाहिए? तो इसका सही आंसर है बच्चों क्या कि अंगों को चोट लग सकती है, इसीलिए हमें जो है खिड़की के बाहर अंग नहीं निकालना चाहिए। अगला है, किस वाक्य में चादर का शुद्ध बहुवचन शब्द प्रयोग किया गया है? तो इसका हो जाएगा तेईसवें का ई, मोहन बाजार से चादरें खरीद कर लाया, चादर का बहुवचन चादरें। छात्र किसके साथ साथ यात्रा पर जा रहे हैं? तो बच्चों छात्र जो हैं अपने शिक्षकों के साथ यात्रा पर जा रहे हैं। यात्रा में ले जाने वाले सामान की कौन सी सूची सही है? तो यात्रा में ले जाने वाले सामान की सूची है ऑप्शन नंबर सी कि चादर, कपड़े, पानी की बोतल आदि ये सब ले जाया गया।
क्वेश्चन नंबर छब्बीसवां इससे शुरू होता है कि आपको एक पैराग्राफ दिया गया है, इस पैराग्राफ को आप कंप्लीट पढ़ लें पहले तो, ठीक है। मैं वीडियो को पॉज करके आराम से आप पढ़ सकते हैं और उसके अनुसार फिर हमको इनके आंसर देना है। छब्बीस प्रश्न आपसे पूछा गया है, उपयुक्त गद्यांश के आधार पर एक अच्छा संदेश वाक्य क्या होगा? तो इसका अच्छा संदेश है नीम लगाएं पर्यावरण बचाएं। ऑप्शन नंबर सी है जो बिल्कुल सही हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, नीम के पेड़ के किस हिस्से को दातुन के रूप में उपयोग किया जाता है? तो नीम के पेड़ के किस हिस्से को, तो इसका ऑप्शन नंबर नीम के पेड़ के किस हिस्से को दातुन के रूप में उपयोग किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा शाखाएं। शाखाओं को दातुन बना के उससे दांत साफ किए जाते हैं। अगला है, नीम की तरह स्वास्थ्य के लिए उपयोगी एक दूसरा वृक्ष कौन सा है? तो अट्ठाईसवें का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आंवला भी नीम की तरह ही उपयोगी है। वृक्ष के पर्यायवाची के लिए कौन सा शब्द उपयुक्त करेंगे? तो वृक्ष के पर्यायवाची के लिए हम जो है कौन सा उपयोग करेंगे? तो वृक्ष का पर्यायवाची हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, पेड़। वृक्ष, तरु, विपट, पादप और पेड़। अगला है, नीम के गुणों को व्यक्त करने के लिए कौन सा विशेषण शब्द सर्वाधिक उचित होगा? तो नीम के गुणों को व्यक्त तो इसके लिए चमत्कारी जो है, जो चमत्कार इसलिए क्योंकि नीम का हर एक एक अंग जो है काम में आता है, इसलिए चमत्कारी हो गया। अगला है, एक तालिका दी गई है, तालिका में आपको बताया गया है कि श्रीकांत, शेखर, विनीता और अंजुमन, इनकी आंखों का रंग कैसा है, नाक कैसी है, बाल कैसे हैं, मुंह और ओठ कैसे हैं, मतलब इनके शरीर की विशेषताएं बताई गई हैं। इसी के आधार पर हमको आंसर देना है। तालिका के अनुसार किन दो व्यक्तियों के ओंठ एक जैसे हैं? तो बच्चों आपको पता होना चाहिए, जब आप तालिका में देखेंगे तो श्रीकांत और अंजुमन के जो ओंठ है वो एक जैसे हैं बिल्कुल। किन दो व्यक्तियों का स्वभाव एक दूसरे के एकदम विपरीत है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, श्रीकांत एवं श्री शेखर का जो स्वभाव है वो बिल्कुल एक दूसरे के विपरीत है। किन दो व्यक्तियों की रुचियां साहित्य क्षेत्र में समान है? तो बच्चों ऑप्शन नंबर आपका बी जो सही हो जाएगा कि श्रीकांत और अंजुमन की जो रुचियां हैं वो साहित्य में बिल्कुल एक जैसी हैं। अगला है, श्रीकांत और श्री अंजुमन के किन दो अंगों में समानताएं हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उनकी नाक और आंखों का रंग बिल्कुल एक जैसा है। पैंतीसवां क्वेश्चन है, यह तालिका किससे संबंधित है? तो यह जो तालिका है वो व्यक्तिगत गुणों से संबंधित है, यानी पर्सनल क्वालिटी से, ठीक है। अगला है, आपको दी गई है तालिका में आपको शिशुओं के लिए जो है टीकाकरण दिए हैं, उनके बचाव के नाम दिए हैं बीमारियों से। तो जन्म से 24 घंटे के अंदर जो है बीसीजी का टीका लगाया जाता है। इस प्रकार आप इस टेबल को ध्यान से पढ़ लें, ठीक है, और इसके अनुसार ही आपको ये आंसर देने हैं। तो चलिए मैं इसको आंसर आपको बताता हूँ। छत्तीसवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा टीका केवल एक बार लगाया जाता है? तो बच्चों आपको पता होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, बीसीजी का टीका केवल एक बार लगाया जाता है। तालिका के अनुसार संपूर्ण टीकाकरण के लिए बच्चों की आयु सीमा क्या है? तो जो संपूर्ण टीका मतलब ऑप्शन नंबर जीरो से पाँच साल तक बच्चों को टीके आराम से लगाए जाते हैं, पाँच साल तक, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा।
काली खांसी के लिए कितने बार टीकों का प्रावधान है? तो काली खांसी के लिए बच्चों आपको पता होना चाहिए, तो काली खांसी के लिए एक बार यानी सॉरी तीन बार, जो ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है, तीन बार टीके का प्रावधान है। शिशुओं के लिए टीकाकरण क्यों आवश्यक है? तो शिशुओं के लिए टीकाकरण इसलिए आवश्यक है बच्चों कि उनको बीमारियों से बची रहें, ठीक है, उनको बीमारियां जल्दी घेर लेती हैं क्योंकि अभी अभी उन्होंने दुनिया में कदम रखा है, तो उनको बीमारियां ना घेर लें, इसलिए उनको टीके बहुत ज़रूरी होते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है, विटामिन ए की कुल कितनी खुराकें पिलाने का प्रावधान है? तो विटामिन ए की कुल नौ खुराकें पिलाने का प्रावधान है बच्चों, नौ खुराकें, ठीक है। इस तरह से आपके चालीस क्वेश्चन तो फिनिश होते हैं। तो प्यारे बच्चों इस वीडियो में हम दस क्वेश्चन और कवर करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे बाकी बचे शेष क्वेश्चन, ठीक है। आपको एक पोस्टर दिया गया है, इस पोस्टर के माध्यम से हमें पता चल रहा है कि पानी को बचाने की जो है मुहिम लगी हुई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, जल की तरह जीवन के लिए कौन सी वस्तु आवश्यक है? तो बच्चों जल की तरह जीवन के लिए ऑप्शन नंबर बी जो हवा है वो बिल्कुल अति आवश्यक है। दिए गए पोस्टर के संदेश को स्पष्ट करने के लिए कौन सी पंक्ति उचित है? तो बच्चों आपके लिए जो पंक्ति उचित है वो हो जाएगी आपकी बयालीसवीं का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, संरक्षित जल सुरक्षित कल। यदि आज हम जल को संरक्षित करेंगे तो हम जो है कल अपने आप को सुरक्षित महसूस करेंगे। अगला है बयालीसवीं का, हम सब ने ठाना है पंक्ति की आगे अगली पंक्ति क्या होनी चाहिए? तो हम सबने ठाना है बूंद बूंद बचाना है, यही जो है आपकी अगली पंक्ति होगी। जल को संरक्षित करने संबंधी वाक्य के लिए किस शब्द को क्रिया शब्द के रूप में प्रयोग की जाएगी? तो जो बचाएं यानी बचाना, ये बिल्कुल सही हो जाएगा चवालीसवीं का बी, बचाना, क्योंकि एक क्रिया है और पानी को हमें बचाना चाहिए। ठाना बचाना, सॉरी ठाना और बचाना शब्द क्या है? तो जी बच्चों तुकांत शब्द है, राइमिंग वर्ड है, क्योंकि एक, एक ही तुक निकल रही है मुँह से, ठाना और बचाना, जैसे खाना पीना इस तरह से। तो यही एक राइमिंग और तुकांत वर्ड ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो है आपको दिया गया है एक कार्यक्रम का पोस्टर दिया गया है, सूचना दी गई है इस कार्यक्रम को, ठीक है, और इसी के आधार पर हमको आंसर देना है। चलिए शुरू करते हैं। छियालीसवां है, सांस्कृतिक कार्यक्रम में कौन सी दो प्राकृतिक प्रतियोगिताएं एकल और सामूहिक दोनों प्रकार की हैं? तो बच्चों इसका सही आंसर हो जाएगा नृत्य और गायन, ये दो जो दो हैं वो एकल हैं, ठीक है, आप एकल भी हैं यानी सिंगल भी गा सकते हैं, सिंगल भी कर सकते हैं परफॉर्मेंस, और दोनों ग्रुप में भी कर सकते हैं। अगला है, उन कार्यक्रमों की संख्या बताइए जिनमें एक साथ एक से अधिक पात्र या प्रतिभागी भाग ले सकते हैं। तो उनमें है आपका पांच ऐसे कार्यक्रम हैं जिनमें एक साथ या एक से अधिक जो है कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं। अगला है अड़तालीसवां, शाला में इसी तरह का आयोजन कौन सा हो सकता है? तो बच्चों शाला में इसी तरह का आयोजन खेल प्रतियोगिता भी इसी तरह से आयोजित की जा सकती है।
अगला है, मतलब इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उनचासवां सवाल है कि सामूहिक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय शब्दांश कौन कौन से हैं? तो मूल शब्द हो जाएगा आपका समूह और सब प्रत्यय जो है पीछे लगाया जाता है तो वो हो जाएगा एक, यानी सामूहिक बन जाएगा। अगला है सामूहिक और सांस्कृतिक शब्द में समानता का आधार क्या है? तो बच्चों इनमें दोनों में एक एक प्रत्यय हैं, इसलिए सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा कि दोनों में एक ही प्रत्यय का उपयोग किया गया है, वो भी एक, यानी समूह प्लस एक और समाज प्लस एक, संस्कृति प्लस एक सांस्कृतिक। I hope कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। Take care.